हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे। मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Red Chilli Powder को पूरे साल के लिए कैसे स्टोर करके रखें। दोस्तों, बाज़ार से जो मिर्च हम लाते हैं पता नहीं होता है कि कितने दिनों का है और साथ ही साथ उसमें कलर भी मिक्स होता है। तो मैं कहूँगी कि आप इसका पाउडर बनाकर घर पे ही एक साल के लिए स्टोर करके रखें। तो यहाँ पे मिर्च को अच्छे से सुखाकर मैंने इसका पाउडर तैयार कर लिया है। आप चाहें तो घर पे भी इसे तैयार कर सकते हैं या चक्की पे भी। इसको स्टोर करने के लिए मैंने लिया है कांच का जार, अच्छे से धोकर और इसे बहुत अच्छे तरीके से मैंने सुखा लिया है। अब इसमें हम डालेंगे दो पिंच के करीब हींग। जी हाँ दोस्तों, यही है जो हमारे मिर्च को पूरे साल के लिए कीड़ों से बचा कर रखेगा। तो सबसे पहले तले के अंदर मैं दो पिंच हींग डाल रही हूँ और अच्छे से तले में इसे फैला देंगे। हींग जो है गांठ वाली भी आती है, गांठ वाली हींग आपके पास है तो सबसे बेस्ट है। एक टुकड़ा इसके अंदर डाल दीजिए, उसके बाद आप मिर्च को भरिए। तो मेरे पास पाउडर वाला हींग है, दो पिंच मैंने तले में फैला दिया है। उसके बाद इसमें मैं मिर्च को भरूंगी। यहाँ पे जो जार है वो ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसलिए मैं हाफ जार को पहले मिर्च से भर लूँगी। उसके बाद हींग को क्या करना है वो बताने वाली हूँ। आपके पास बड़ा जार है, बड़े जार में आप रख रहे हैं तो यहाँ पे हर तीन से चार इंच भरने के बाद आप एक छोटा सा गांठ रख दीजिए या एक पिंच आप हींग पाउडर को इसमें फैला दीजिए। हींग पाउडर का जब तक इसमें खुशबू रहेगा तो ये पूरे साल के लिए इसी तरीके से बरकरार रहेगा। मिर्च आपका बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा, कीड़े नहीं पड़ेंगे। तो यहाँ पे हाफ जार को मैंने भर दिया है और ऊपर से एक पिंच के करीब एक से दो पिंच में और यहाँ पे हींग को फैला दूँगी, ये देखिए। और उसके बाद फिर मैं मिर्च को भर दूँगी। इस तरीके से यदि आप भरकर मिर्च को रखते हैं हींग के साथ तो पूरे साल के लिए आपका मिर्च से, सेव रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और सबसे ख़ास बात कि आप इसे कांच के जार में भरें तो सबसे बेस्ट रहेगा। एक तो पूरे साल ख़राब भी नहीं होगा और बरसात के मौसम में भी ये ठीक रहेगा। तो ये देखिए, ढक्कन से मैं बहुत ही अच्छे से इसे बंद कर दूंगी ताकि इसमें नमी ना जाए, हवा ना जाए। तो ये पूरे साल के लिए इस तरीके से आप स्टोर करके रख सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइएगा, अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कमेंट करना मत।